नमस्कार दोस्तों, अमित की रेमेडीज़ में आप सभी लोगों को एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस video में हम जानेंगे कि शिवलिंग पे कौन सी चीज़ चढ़ाने से उसका क्या लाभ हमें मिलता है, क्या फल देखने को मिलता है। दोस्तों, हम सभी शिवलिंग पे जल, दूध, शमी के पत्ते, कच्चे चावल, दही, इत्र, केसर, गेहूं, जौ, गंगा जल, बेलपत्र, पान के पत्ते आदि ये सब चढ़ाते हैं। पर हम में से कितनों को पता है कि इन्हें चढ़ाने से क्या फ़ायदा होता है? शायद कुछ ही लोगों को पता हो या फिर किसी को पता ना भी हो, ऐसा भी हो सकता है। तो वीडियो को देखते रहिए और जानिए कि कौन सी चीज़ चढ़ाने से शिवलिंग पे हमें उसका क्या फ़ायदा होता है, क्या फल देखने को मिलता है। तो दोस्तों, शमी का पत्ता शिवलिंग पे चढ़ाने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है, सभी दुख तकलीफ से मुक्ति मिलती है। कच्चे चावल शिवलिंग पे चढ़ाने से धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। दुर्वा चढ़ाने से शिवलिंग पे आरोग्य की प्राप्ति होती है। दही चढ़ाने से शिवलिंग पे हर्ष उल्लास की प्राप्ति होती है। जिनके जीवन में हर्ष उल्लास की कमी है वो शिवलिंग पे दही ज़रूर चढ़ाएं। जौ चढ़ाने से शिवलिंग पे सुख में वृद्धि होती है। शक्कर, मिश्री, दूध शिवलिंग पे चढ़ाने से बुद्धि की जो बढ़ोतरी है वो होती है, बुद्धि तीव्र हो जाती है, बुद्धि और मजबूत हो जाती है। इत्र चढ़ाने से शिवलिंग पे धर्म की प्राप्ति होती है। केसर चढ़ाने से शिवलिंग पे दाम्पत्य जीवन सुखी होता है। अगर विवाहित जीवन में कोई परेशानी चल रही है तो शिवलिंग पे केसर चढ़ाएं, शादीशुदा जीवन सुखमय होगा। अगर विवाह नहीं हुआ है, नहीं हो पा रहा है तो शिवलिंग पे केसर चढ़ाएं, विवाह जल्दी होगा। शिवलिंग पे आंवला चढ़ाने से दीर्घायु की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पे जल चढ़ाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पे गेहूं चढ़ाने से सुयोग्य पुत्र की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पे मधुयुक्त जल चढ़ाने से धन की वृद्धि, धन में वृद्धि होती है। शिवलिंग पे गंगा जल चढ़ाने से भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पे बेलपत्र चढ़ाने से हर तरह के मनोकामना पूरी होती है और साथ ही शिवलिंग पे पान के पत्ते चढ़ाने से भी हर तरह के मनोकामना की पूर्ति होती है, ऐसा शिव पुराण में कहा गया है। तो दोस्तों, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अगर आप शिवलिंग पे चढ़ाते हैं तो इसके आपको क्या फल जीवन में देखने को मिलते हैं, मैंने आपको बताया। अगर आपको पता नहीं था तो ये आप ज़रूर सुन लें, आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होगा। तो ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर करके दूसरों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइएगा। कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलता हूं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा।